डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guru channel में स्वागत है। आज हम क्वेश्चन नंबर 27 को हल करेंगे। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 26 को बनाया था, जिसमें अजय, अतुल और अनुराग से संबंधित प्रश्न थे। आज 27 नंबर के प्रश्न को देखेंगे और समझेंगे कि इस ये जो क्वेश्चन है वो किस प्रकार से बनेगा। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न में क्या लिखा है, अ, ब और स एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि का विभाजन एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे छः के अनुपात में करते हैं। इकतीस दिसंबर 2006 को उनका चिट्ठा निम्नानुसार था। यहाँ पर जो अनुपात दिया हुआ है एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे छः, सभी में क्या है, हर जो है बराबर नहीं है, अलग अलग है। तो इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको आ, हमको जो है समान हर वाले में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर प्रश्न में लिखा हुआ है लेनदार बैंक अधिकार सामान्य संचित पूंजी खाता से, ये सब लिखा हुआ है। संपत्तियां में लिखा हुआ है रोकड़, विविध देनदार, संयंत्र, स्कंद, संयंत्र, उपस्कर, भवन। अब स ने उस दिन स ने उस दिन अवकाश ग्रहण किया तथा इस संबंध में निम्नलिखित समायोजन निश्चित हुए। स्कंद मूल्य में दस प्रतिशत की वृद्धि की जाए। स्कंद के मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि? दस प्रतिशत। स्कंद का मूल्य कहाँ है? यहाँ पर देखिए सत्रह हज़ार है, इसमें दस प्रतिशत वृद्धि कर देंगे। संयंत्रों पर पाँच प्रतिशत घटौती घटौती या कटौती अपलिखित की जाए, ऐसे भी कर सकते हैं। तो संयंत्रों पर पाँच प्रतिशत घटा दिया गया, मतलब पाँच प्रतिशत कम कर दिया गया। देनदारों पर पाँच प्रतिशत डूबत ऋण संचय बनाए जाए बनाया जाए। तो देनदारों पर पाँच प्रतिशत डूबत ऋण संचय बनाएंगे, ठीक है। देनदार कहाँ है? तो ये विविध देनदार है तेरह हज़ार, इस पर पाँच प्रतिशत हमको निकालना है। फर्म की ख्याति का मूल्य बारह हज़ार रुपये है। आपको इकतीस दिसंबर 2006 को निम्नलिखित बनाना है। निम्नलिखित बनाना है, क्या क्या बनाना है? पुनर्मूल्यांकन खाता बनाने को बोला है, साझेदारों के पूंजी खाते और सा को रकम चुकाने के बाद फर्म का चिट्ठा। तो इन तीन चीज़ों को बनाना है हमको। और यह प्रश्न छत्तीसगढ़ 2020 में सेट ए, बी और सी तीनों में आया हुआ है। तो ये जब क्वेश्चन आएगा इस प्रकार के क्वेश्चन, तो ये आठ नंबर का छः नंबर का प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। अधिकांश में छः नंबर के प्रश्न में ये पूछा जाएगा, 2020 में आया है। तो ये ऐसे प्रश्न जो है आठ नंबर के प्रश्न होते हैं और ऐसे प्रश्नों को आप बनाएंगे तो आपको आठ नंबर मिलेगा। तो यहाँ पर हमको समझना है कि क्या क्या खाता बनाने को बोला जा रहा है। तो पुनर्मूल्यांकन खाता, साझेदारों के पूंजी खाते और स को रकम रकम चुकाने के बाद फर्म का चिट्ठा, इन तीनों चीज़ों को हमको बनाना है एक एक करके बारी बारी से। तो सबसे पहले हमको बनाना पड़ेगा पुनर्मूल्यांकन खाता। पुनर्मूल्यांकन खाते का प्रारूप के बारे में हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि प्रारूप किस प्रकार का रहता है। ये देखिए, ये प्रारूप है और इसी प्रारूप के आधार पर हमको पुनर्मूल्यांकन खाता बनाना है। इसमें संपत्तियों में वृद्धि होगा तो समाकलन में, संपत्तियों में कमी होगा तो विकलन में, दायित्वों में वृद्धि होगा तो इसको विकलन में लिखेंगे, संपत्तियों में और दायित्वों में कमी होगा तो उसको समाकलन में लिखेंगे, ठीक है। इसी प्रकार संचितियों में वृद्धि विकलन में, संचितियों में कमी समाकलन में। छूटे हुए दायित्व है तो वो विकलन में आएगा और छूटी हुई संपत्तियां तो समाकलन में जाएगा। फिर जिस पक्ष का योग ज़्यादा रहेगा उस पक्ष के योग के अंतर की राशि को दूसरे पक्ष में पूंजी खाते से करके हम दर्शाते हैं, ठीक है। अगर समाकलन पक्ष का योग अधिक है और विकलन पक्ष का योग है तो अंतर की राशि हम विकलन पक्ष में लिख करके ये यहाँ पर जो है हम पूंजी खाते के रूप में बांट देंगे, ये लाभ होगा, इधर आएगा तो ये हानि होगी, ठीक है। इस चीज़ को आपको समझना है। अब चलते हैं हम इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं और पुनर्मूल्यांकन खाता बनाते हैं। तो पुनर्मूल्यांकन खाता आप लोगों के लिए मैंने पहले से ही बना करके यहाँ पे रखा हुआ है, ये देखिए इस प्रकार से। और यहाँ पर हम एक एक करके बारी बारी से समझते जाएंगे कहाँ कहाँ पर से किन किन चीज़ों को शामिल किया गया है। तो यहाँ पर देखिए एक मिनट, ये स उस दिन अवकाश ग्रहण करता है बोल रहे हैं, और स्कंद के मूल्य में 10% की वृद्धि की जाए। तो जब भी संपत्ति, स्कंद क्या है, एक प्रकार की संपत्ति है, संपत्ति के पक्ष में आता है तो संपत्ति के मूल्य में वृद्धि हो रही है, इसलिए हम स्कंद खाता को करके संपत्ति के मूल्य में वृद्धि को लिख देंगे। स्कंद कितने का है, तो प्रश्न में स्कंद जो दिया हुआ है वो है आपका सत्रह हज़ार। सत्रह हज़ार का अगर दस प्रतिशत निकालोगे तो सत्रह सौ आएगा। सत्रह हज़ार गुणित दस बटे क्या कर दिए, सौ कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सत्रह सौ, सत्रह एकम सत्रह, ठीक है। या फिर इधर को एक काट दीजिए तो इधर एक बचा रहेगा, तो ये देखिए ये सत्रह सौ बराबर क्या हो गया, सत्रह सौ, इसी को हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो स्कंद के मूल्य में वृद्धि को सत्रह सौ का हमने दिखा दिया। अब और क्या लिखा है, तो प्रश्न में लिखा है कि संयंत्रों पर पाँच प्रतिशत घटौती अपलिखित की जाए, मतलब पाँच प्रतिशत कमी करना है। तो संयंत्र कितने के हैं, तीन हज़ार, तीन हज़ार का पाँच परसेंट अगर निकालेंगे तो हमारा निकल जाएगा एक सौ पचास रुपये। आप एक एक करके आप सबको आप करके देख लीजिएगा, तीन हज़ार गुणित पाँच बटे सौ, तो यहाँ पर देखिए कितना हो गया, ये पाँच या पंद्रह, मतलब एक सौ पचास रुपये आ रहा है, ठीक। तो यहाँ पर हमने एक सौ पचास रुपये लिखा। अब डूबत ऋण संचय का आयोजन करना है, यहाँ पे पाँच प्रतिशत डूबत ऋण संचय बनाना है देनदारों पर। तो देनदार कितने के हैं, तेरह हज़ार, तेरह हज़ार का पाँच परसेंट निकालना पड़ेगा, तो तेरह हज़ार गुणित पाँच बटे सौ कर दीजिए, तो यहाँ पर निकल जाएगा तेरह पचे पैंसठ, मतलब छः सौ पचास रुपये, छः सौ पचास रुपये डूबत ऋण संचय की राशि, और हमने यहाँ पर देखिए छः सौ पचास रुपये लिखा है, ठीक है। इसी प्रकार और कुछ है क्या, तो यहाँ पर प्रश्न में और कुछ भी नहीं है जो समायोजन से संबंधित है, तो यहाँ पे बस इतना ही है। फर्म की ख्याति का मूल्य बारह हज़ार रुपये है। ये ख्याति वाला साझेदारों का जब पूंजी खाता बनाएंगे उस समय ये काम आएगा, ठीक है। तो बस इतना ही है। अब हमको क्या करना है, ये जो विकलन पक्ष का योग और समाकलन पक्ष का योग, तो यहाँ पर देखिए 650 और 150 मतलब 700 एक 800, 800 रुपये हो रहा है। इधर कितना हो रहा है 1700। तो यहाँ का समाकलन पक्ष का योग ज़्यादा है और विकलन पक्ष का योग कम है। तो हम अंतर की राशि को यहाँ पर लिख दिए नौ सौ रुपये, क्योंकि सत्रह सौ में आठ सौ को माइनस करेंगे तो नौ सौ आएगा। तो यहाँ पर पूंजी खाता से करके लाभ अ ब और स, अ ब स में बांटेंगे, इस नौ सौ रुपये की राशि को बांटेंगे। तो यहाँ पर कौन से अनुपात में बांटेंगे, तो प्रश्न में जो अनुपात दिया है लाभ हानि का, उसी अनुपात में हमको बांटना है। तो यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे छः। अब इसको हमको एक आ, सरल अनुपात में कन्वर्ट करना है जिसमें हर जो है तीनों का बराबर हो। तो एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे छः, इसको हम सबसे पहले कन्वर्ट कर लेते हैं अनुपात में और समझते हैं कि इस किस प्रकार से होगा। तो देखिए हमने यहाँ पर लिख लिया है, क्या लिखा है, एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे छः, जैसा प्रश्न में लिखा हुआ है उसी के हिसाब से हम यहाँ पर लिख लिए। अब हम दो, तीन और छः का लघुत्तम समावर्तक लेंगे, दो, तीन और छः का। तो यहाँ पर देखिए दो एक कम और दो तिया, और यहाँ पे तीन है वो जैसा का तैसा उतर जाएगा। यहाँ पे तीन से करेंगे तो तीन एक कम तीन और यहाँ पे तीन एक कम तीन, मतलब एक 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 आ गया। तो हमारा ये कितना आ रहा है, ये दोनों दो गुणी तीन, मतलब कितना तीन दो ने छः, मतलब लघुत्तम समावर्तक कितना आएगा छः। अब इस दो से इस छः को भाग देंगे तो दो तिया तीन आया, भागफल तीन का गुणा उस ऊपर वाले अंश से करना है तो तीन एक कम तीन, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पर तीन है, तीन का भाग देंगे दो से तो तीन दोने आएगा, मतलब छः को भाग देंगे तीन से तो दोने करके आएगा दो, भागफल दो आया, दो का गुणा ऊपर वाले से करेंगे अंश से तो दो एक कम दो। इस प्रकार यहाँ पर छः एक कम एक आया, एक का गुणा ऊपर वाले से करेंगे एक एक कम एक, मतलब हमारा क्या आ गया अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक। और इसी अनुपात में हमने उस नौ सौ रुपये की राशि को जो यहाँ पर लिखा है ना नौ सौ, उसी को बांटा है। तो यहाँ पर देखिए नौ सौ गुणित तीन, ये तीन का निकाल रहे हैं, तीन दो पाँच और एक छः, छः भाग में से तीन भाग का, ये किसका हो जाएगा, तो ये है आ का, आ का मतलब ए का। तो यहाँ पे काट दीजिए, कैसे कटेगा, तीन एक कम, ये सॉरी छः एक कम, और यहाँ से काट देंगे छः एक कम, ठीक है, बचा क्या तीन, छः पंच छः तीस, और यहाँ पे शून्य, पंद्रह तिया पैंतालीस, चार सौ पचास। ये देखिए चार सौ पचास लिखा। उसी प्रकार एक सौ पचास गुणित दो कर लो, एक सौ पचास गुणित दो तो हमारा आ जाएगा पंद्रह दूनी तीस, तीन सौ, और एक सौ पचास गुणित एक करेंगे तो एक सौ पचास। तो यहाँ पे देखिए ये दो तीन, ये तीनों चीज़ें हमने यहाँ पर निकाल ली, चार सौ पचास, तीन सौ और एक सौ पचास, ठीक है। और यहाँ पे हमने यहाँ पे लिख दिया, ये कौन से अनुपात में, तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में है।
क्लियर है? तो ये हो गया पुनर्मूल्यांकन खाता क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का। अब हम चलते हैं इसी का साझेदारों का पूंजी खाता बनाएँगे। तो साझेदारों के पूंजी खाता के लिए सबसे मतलब पहली चीज़ आपको ध्यान में रखने वाली बात क्या है, तो साझेदारों को जब भी आप पूंजी खाता बनाएँगे तो सबसे पहले आपको चिट्ठा को देखना है। चिट्ठा में साझेदारों की पूंजी लिखा रहेगा तो साझेदारों की पूंजी वहाँ से मिल जाएगा जिसको हम शेष लाया गया करके लिखेंगे। तो ये देखिए शेष लाया गया पूंजी बीस हज़ार, दस हज़ार और दस हज़ार, ये कहाँ से मिला? तो इस चिट्ठा से मिला है। ये देखिए बीस हज़ार, दस हज़ार और दस हज़ार, इस चिट्ठे से हमको पूंजी मिल गया, ठीक है। इसी को हमने यहाँ पे शेष लाया गया करके लिखा, यहाँ पे शेष लाया बीस हज़ार, दस हज़ार, दस हज़ार। और क्या चीज़ को देखते हैं, तो दूसरा चीज़ जो देखते हैं वो है सामान्य संचय को। सामान्य संचय, सामान्य अगर संचय की राशि है तो उसको तीनों साझेदारों को बांटना है। तीसरा देखते हैं लाभ हानि को। लाभ हानि को अगर लाभ हानि का दिया हुआ है तो उसको भी बांटना है। और अन्य कोई कोष बना हुआ है, अन्य कोई कोष जो जैसे कर्मचारी आपदा कोष, कर्मचारी क्षतिपूर्ति कोष, इस प्रकार का अन्य कोष, उसकी भी राशि को बांटना होता है, ठीक है। तो हमको एक एक करके समझ में आते जाएगा। यहाँ पर देखिए सामान्य संचित दिया हुआ है कितना, बारह हज़ार, तो इसको तीनों को बांटेंगे, किसको किसको, अ ब और स को। कौन से अनुपात में बांटेंगे, तो इसी अनुपात में बांटेंगे, तीन दो और एक, तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटेंगे। तो यहाँ पर हमने सामान्य संचिति को करके लिख दिया। पहले तो हमने लिखा कि शेष लाया गया पूंजी को चिट्ठे से देख करके बीस हज़ार, दस हज़ार और दस हज़ार। सामान्य संचिति को, सामान्य संचिति कितना लिखा है, बारह हज़ार रुपये लिखा है, बारह हज़ार को हमने बांटा, ठीक है, बारह हज़ार को बांटा है। तो ये देखिए बारह हज़ार गुणित, अब एक का निकालेंगे तो तीन बटे छः, छः कम छः दोने दो हज़ार गुणित तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा छः हज़ार, यहाँ पे और दो हज़ार गुणित दो करोगे तो क्या आ जाएगा चार हज़ार, और यहाँ पे दो हज़ार गुणित एक करेंगे तो कितना आ जाएगा दो हज़ार रुपये आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर इस प्रकार से निकाल लिया छः हज़ार, चार हज़ार और दो हज़ार, ए बी और सी का। यहाँ पे दो हज़ार क्यों किया, क्योंकि यहाँ पर भी हम लिखेंगे तो बारह हज़ार गुणित तीन बटे छः करके ही, मतलब दो बटे छः करके लिखेंगे, फिर कटाएंगे तो बारह दो हज़ार ही आएगा। दो हज़ार का हम डायरेक्ट डायरेक्ट गुणा कर दिए, ठीक है। तो छः हज़ार, चार हज़ार और दो हज़ार, तो यहाँ पर छः हज़ार, चार हज़ार और दो हज़ार सामान्य संचिति को बांट दिए। अब पुनर्मूल्यांकन को देखते हैं। हम यहाँ पे जो चेक लिस्ट बना रहे हैं इसमें कोष के बारे में, और पांचवा है पुनर्मूल्यांकन। पुनर्मूल्यांकन, पुनर्मूल्यांकन, पुनर्मूल्यांकन से लाभ है या हानि को इसको देखा जाता है। तो देखिए यहाँ पर पुनर्मूल्यांकन खाता को, तो यहाँ पर पुनर्मूल्यांकन खाता को, तो देखिए ये जो पुनर्मूल्यांकन की राशि है हमने कहाँ से लिया है, तो ये अ ब और स को जो लाभ हुआ है 450, 300 और 150, इसको हमने यहाँ पर लिखा पुनर्मूल्यांकन खाता को 450, 300 और 150। लाभ है इसलिए हम समाकलन पक्ष में लिखे हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या, तो इसके बाद एक चीज़ और है जिसको मेंशन करना होता है, वो है ख्याति की राशि। तो ख्याति की राशि में क्या होता है, जब भी कोई साझेदार फर्म में, एक चीज़ और समझना है हमको कि हमने चैप्टर फोर में समझा कि जब साझेदार फर्म में प्रवेश करता है उस समय ख्याति की राशि लेकर के आता है और दूसरा चीज़ पूंजी की राशि लेकर के आता है। ये ख्याति की राशि किसके लिए लाता है? तो लाभ में हिस्सा प्राप्त करने के लिए, और पूंजी की राशि किसके लिए लाता है? तो संपत्तियों में हिस्सा प्राप्त करने लाता है। ठीक है, अब हमको ध्यान देना है कि जब वो फर्म से जाएगा तो उस समय भी तो उसकी ख्याति की राशि को देना पड़ेगा और पूंजी की राशि को देना पड़ेगा। ठीक है, तो हमको पूंजी और ख्याति की राशि को देना पड़ता है संबंधित साझेदार को जब अवकाश ग्रहण करता है उस समय। तो उस समय जो है हम ख्याति की राशि की गणना करते हैं और ख्याति की राशि में उस साझेदार जो अवकाश ग्रहण कर रहा है उस साझेदार का भाग निकालेंगे और उस साझेदार के भाग को फिर जो पुराने जो शेष बचे हुए साझेदार होते हैं वे साझेदार जो है उसके भाग को देते हैं। ठीक है, ऐसा हमको समझना है। तो यहाँ पर देखिए ए और बी का पूंजी खाता को करके क्यों लिखे हैं, तो हमको इसके लिए ख्याति की राशि की गणना करनी है। तो ख्याति की राशि क्वेश्चन में लिखा हुआ है, कितना लिखा हुआ है? तो ख्याति की राशि जो है यहाँ पे क्वेश्चन में बारह हजार रुपये, फर्म की ख्याति का मूल्य बारह हजार रुपये है। तो इस बारह हजार का हम सबसे पहले जो अवकाश ग्रहण कर किया है उस साझेदार का हिस्सा निकालेंगे। तो फर्म की जो ख्याति है, फर्म की ख्याति है वो है बारह हजार रुपये, उसमें अवकाश ग्रहण करने वाला साझेदार कौन है? तो स अवकाश ग्रहण कर रहा है, और स का जो हिस्सा है वो स का हिस्सा हमने यहाँ पे निकाला एक अनु मतलब अनुपात एक है। ठीक है, मतलब छः भाग में एक भाग स का है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बारह हजार मतलब स का भाग निकालेंगे तो बारह हजार गुणित एक बटे छः, छः कम छः दूने बारह हजार, मतलब ये क्या आ गया, दो हजार रुपये आ गया। ठीक है, बारह हजार है। अब हमने क्या निकाल लिया, स का हिस्सा निकाल लिया, तो स का हिस्सा ख्याति की राशि कितना आ गया, दो हजार। यहाँ पर हम जो अनुपात निकाले थे तीन दो और एक निकाले थे, जिसमें अ का ये है, ब का ये है और स का ये है, मतलब तीन जिसको हम तीन बटे छः लिख सकते हैं, दो बटे छः लिख सकते हैं और इसको एक बटे छः। अब बचे कौन, तो ए और बी बचे हैं, स तो अवकाश ग्रहण कर लिया। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, इस जो ख्याति की राशि है इसको प्राप्ति अनुपात में बांटते हैं। प्राप्ति अनुपात, इसके लिए हम निकालेंगे प्राप्ति अनुपात। ठीक है, प्राप्ति अनुपात का फार्मूला होता है नया अनुपात, नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात। तो नया अनुपात और पुराना अनुपात, तो यहाँ पर एक चीज़ हमको ध्यान देने वाली बात यह है कि जब प्रश्न में नया अनुपात भी दिया हो और पुराना अनुपात भी दिया हो लाभ हानि विभाजन का, तो उस समय हम प्राप्ति अनुपात की गणना करेंगे। प्राप्ति अनुपात की गणना, क्योंकि नया और पुराना को माइनस कर देंगे तो प्राप्ति अनुपात आ जाएगा, जो भी साझेदार जो शेष बचे हैं उनका। ठीक है, लेकिन यहाँ पे प्रश्न में कहीं पर भी नया अनुपात नहीं दिया है, केवल ये वाला अनुपात दिया है जो कि पुराना अनुपात है, क्योंकि इसमें अ ब स तीनों हैं और जो स के अवकाश ग्रहण करने के बाद अ ब का नया अनुपात यहाँ पर कहीं पर भी नहीं दिया है। ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, जो पुराना अनुपात होता है, इसी पुराना अनुपात को ही प्राप्ति अनुपात मान करके, इसी पुराना अनुपात को ही प्राप्ति अनुपात मान करके हम उस संबंधित जो ख्याति है, ख्याति की राशि का समायोजन करते हैं। इसके लिए हमने पिछले जो चैप्टर है उसमें से नोट को लिया था। एक नोट यहाँ पर लिखा हुआ है जिसको मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। ये देखिए, जब प्रश्न में नया लाभ हानि अनुपात ना दिया गया हो तो यही मानकर चलते हैं कि पुराने साझेदार अपने पुराने अनुपात में ही त्याग करेंगे, अतः पुराना अनुपात ही त्याग अनुपात होगा। ये त्याग अनुपात के संबंध में बात कही गई है, यही चीज़ जो है प्राप्ति अनुपात के संबंध में लागू होती है कि प्रश्न में नया लाभ हानि अनुपात ना दिया गया हो तो यही मानकर चलते हैं कि पुराने साझेदार अपने पुराने अनुपात में ही प्राप्ति करेंगे। ऐसा करके आप इसके हिसाब से जो है प्राप्ति अनुपात की गणना करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और इसी को जो है ये वाला जो तीन और तीन है और दो है, इसी को प्राप्ति अनुपात मान करके आप क्वेश्चन को बना सकते हैं और वो सही आएगा आपका आंसर। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, स का जो भाग है उसमें से ए का हिस्सा निकालेंगे और ए का हिस्सा है तीन और बी का हिस्सा है दो, तो ए का हिस्सा तो दो हज़ार, स का हिस्सा मतलब स का ख्याति दो हज़ार, दो हज़ार में तीन बटे क्या कर देंगे, तीन और दो पाँच, तो यहाँ पे पाँच लिख देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाँच एकम पाँच चौक जीरो जीरो चार दो आठ चार तिया बारह, बारह सौ हो गया। अब बी का निकालेंगे उसी प्रकार से, तो दो हज़ार जो स की ख्याति है का दो बटे पाँच भाग, तो पाँच एकम पाँच चौक मतलब चार सौ गुणित दो, चार दो ने आठ सौ, यहाँ पे बारह सौ और चार आठ सौ इस प्रकार से आएगा। ठीक है, और इसी को हमने यहाँ पर लिखा क्या, देखिए इसमें एक चीज़ और हमको जानना है, जो कि जब भी कोई साझेदार अवकाश ग्रहण करता है तो उस अवकाश ग्रहण करने पर जो ख्याति की राशि होती है, तो इस ख्याति की राशि को ए और बी मिल करके उस सी को देंगे, तो ए और बी दोनों मिल करके सी को देंगे। और इसका जो पंजी प्रविष्टि हम क्या करते हैं, तो पंजी प्रविष्टि करते हैं ए का पूंजी खाता, ए का जब समायोजन का प्रविष्टि होता है तो ए का पूंजी खाता विकलन करते हैं, पूंजी खाता विकलन, बी का पूंजी खाता विकलन करते हैं और किससे, सी के पूंजी खाता से। जो साझेदार चला गया उसके खाते को समाकलन में डाल देते हैं, खाता से ऐसे लिखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी वही होगा। ये देखिए यहाँ पर भी ये वाली एंट्री काम आएगी। यहाँ पर ए का पूंजी खाता को, क्योंकि ए जो है आ, अपनी पूंजी की राशि से ख्याति की राशि देगा, किसको, स को, ये देखिए, और बी भी देगा ख्याति की राशि स को, तो ये 800 और 1200 टोटल 2000 रुपये ख्याति की राशि प्रदाय करेंगे। ठीक है, और इसी को हम यहाँ पर जो लिखे हैं कि सी के पूंजी खाता से, इसी पंजी प्रविष्टि के आधार पर सी सी के पूंजी खाता से, और ये समाकलन में इसलिए हमने विकलन में लिखा और ये दोनों विकलन में इसलिए हमने यहाँ पर समाकलन में लिखा, ठीक है। तो ये वाला हम यहाँ पे लिख दिए सी के पूंजी खाता से, और राशि जो होगा ये बी ने कितना आठ सौ रुपये, तो बी के में आठ सौ और ए ने कितना दिया बारह सौ, तो ए के में बारह सौ, ये कम होगा, ए और बी के में कम होगा और सी के में ये प्लस हो रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको करना है। अब हम आगे बढ़ देंगे बढ़ेंगे और समझेंगे प्रश्न में क्या लिखा है। प्रश्न में और कहीं पर कुछ नहीं लिखा है, केवल इतना ही दिया हुआ है। ये देखिए बारह हज़ार रुपये हुआ, आपको इकतीस दिसंबर 2006 को निम्नलिखित बनाना है पुनर्मूल्यांकन। स को रकम चुकाने के बाद फर्म का चिट्ठा, मतलब स को पेमेंट कर दिया गया, जो उसकी जो पूंजी की रकम, ख्याति की रकम हो रही थी, उन सब की राशि को पेमेंट कर दिया गया है। तो पेमेंट कर दिया गया है तो हम क्या लिख देंगे, रोकड़ खाता से कितनी राशि है, चौदह हज़ार एक सौ पचास। तो इस चौदह हज़ार एक सौ पचास रुपये की राशि को हम यहाँ पे रोकड़ खाता से लिख देंगे। क्यों? क्योंकि इसकी राशि जो है स की राशि को पेमेंट कर दिया गया है, इसलिए रोकड़ खाते से स का पूंजी खाता विकलन रोकड़ खाते से, इस प्रकार की पंजी प्रविष्टि होती है। तो हमने क्या किया, इस आ, क्या इसकी राशि स की राशि को पेमेंट कर दिया। अब बचे कौन, तो अ और ब बचे हैं, तो उनको शेष ले जाएगा करके लिख देंगे। इधर के जो टोटल है इन सब का टोटल किया तो छब्बीस हज़ार चार सौ पचास, ब का चौदह हज़ार तीन सौ और स का चौदह हज़ार एक सौ पचास। तो यहाँ पे चौदह हज़ार एक सौ पचास जो स का रकम था, ये टोटल ये अवकाश ग्रहण कर रहे थे, ये सारी राशि प्राप्त करेगा चौदह हज़ार एक सौ पचास, इसलिए हमने रोकड़ में यहाँ पे भुगतान कर दिया चौदह हज़ार एक सौ पचास रुपया। और जो बचा साझेदार, जो बचे हैं साझेदार, वो अ और ब हैं, तो इनका सी को देने के बाद, सी को जो ख्याति की राशि देने के बाद जो बची राशि उसको हम शेष ले जाया करके यहाँ पर लिख दिया और इधर का भी योग लगा दिए। तो ये इस प्रकार से बनेगा। और यहाँ पर देखिए इसके आधार पे हम चिट्ठा भी निर्माण कर सकते हैं आगे। तो इस प्रकार से ये साझेदारों का पूंजी खाता बनेगा, ठीक है। अब हम चलते हैं साझेदारों का। तो यहाँ पर जो है स को रकम चुकाने के बाद फर्म का चिट्ठा ऐसा प्रश्न में दिया है, उसी के हिसाब से हम चिट्ठा का निर्माण करेंगे। तो दायित्व और राशि, संपत्तियां राशि जैसा फॉर्मेट चिट्ठे का होता है उसी प्रकार बनाना है हमको। और हमको यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, तो एक एक चीज़ों को हमको ध्यान देना पड़ेगा जो चिट्ठे में लिखी हुई है। तो यहाँ पे चिट्ठे में क्या लिखा है, रोकड़, रोकड़ लिखा है कितना, पंद्रह हज़ार छः सौ रुपया। तो पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये जो रोकड़ है, इसमें से चौदह हज़ार एक सौ चौदह हज़ार एक सौ पचास रुपया हमने किसको दे दिया, स को दे दिया, ठीक है, स को दे दिया चौदह हज़ार एक सौ पचास रुपया। तो चौदह हज़ार एक सौ पचास रुपया हमको रोकड़ में कम करना पड़ेगा। देखिए रोकड़ कितना हम, हम हमने देखा चिट्ठे में पंद्रह हज़ार छः सौ रुपया, पंद्रह हज़ार छः सौ रुपया चिट्ठे में पंद्रह हज़ार छः सौ है।
अब स को भुगतान कितना किया, चौदह हज़ार एक सौ पचास, तो इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास रोकड़ कितना बचा, चौदह हज़ार, ये सॉरी चौदह सौ पचास रुपये बचा, ठीक है। उसके बाद प्रश्न में क्या दिया हुआ है, विविध देनदार दिया तेरह हज़ार का, तो विविध देनदार हमने लिख दिया तेरह हज़ार। अब संचिति बनाने के लिए बोला है छः सौ पचास रुपये। ये देखिए संचिति का आ, स, क्या है, देनदारों पर पाँच प्रतिशत डूबत ऋण संचय, तो पाँच प्रतिशत तेरह हज़ार का किए तो हमारा कितना आया छः सौ पचास रुपया, जिसको हमने पुनर्मूल्यांकन खाता में यहाँ पर लिखा है डूबत ऋण संचय छः सौ पचास। इसी को हमको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि उतनी राशि जो है कम हो गई संचिति जब बनाए तो, तो हमारा कितना बारह हज़ार तीन सौ पचास आएगा, ठीक है। उसी प्रकार स्कंद, स्कंद का है सत्रह हज़ार, लेकिन स्कंद में दस प्रतिशत की वृद्धि हुई बोला है प्रश्न में, तो स्कंद इसमें वृद्धि तो सत्रह हज़ार में सत्रह सौ जोड़ दिया तो कितना हो गया अठारह हज़ार सात सौ रुपये का हो गया। ये कहाँ से लिए, देखिए स्कंद, स्कंद है सत्रह, सत्रह हज़ार, अब इसमें स्कंद में दस प्रतिशत की वृद्धि, इसलिए हमने चिट्ठा जब बनाया तो उसमें दस प्रतिशत की वृद्धि करके दिखाया, ठीक है। फिर संयंत्र, संयंत्र में कमी बोला है कितना परसेंट का, तो संयंत्र में यहाँ पर कमी जो है वो है पाँच प्रतिशत, और संयंत्र कितने का है, तो संयंत्र है हमारा तीन हज़ार का, तीन हज़ार का अगर पाँच परसेंट निकाले तो एक सौ पचास रुपया, तो तीन हज़ार में एक सौ पचास रुपया हम क्या कर देंगे, कम कर देंगे, कमी है इसलिए माइनस कर दिए तो हमारा आ गया अट्ठाईस सौ पचास रुपये, ठीक है। उसके बाद प्रश्न में और क्या क्या दिया हुआ है, तो प्रश्न में दिया उपस्कत पैंतीस सौ और भवन ग्यारह ग्यारह हज़ार पाँच सौ, इससे संबंधित कोई भी समायोजन प्रविष्टि नहीं है, तो हम यहाँ पे जैसा है वैसा एज it is लिख देंगे, तो पैंतीस सौ रुपया और ग्यारह हज़ार पाँच सौ। इस प्रकार से इधर का हमारा संपत्ति पक्ष का पूरा विवरण कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं दायित्व पक्ष की ओर। दायित्व पक्ष में है लेनदार, प्रश्न में लिखा हुआ है लेनदार यहाँ पे, तो लेनदार आठ हज़ार का है, तो जैसा है वैसा लिख देंगे, इसमें कोई भी समायोजन की प्रविष्टि नहीं है। फिर बैंक अधिकर्ष छत्तीस सौ रुपये, वो भी जैसा है वैसा ही लिखाएगा। फिर उसके बाद सामान्य संचिति, तो ये सामान्य संचिति को हमने बारह हज़ार को बांटा, अ ब स को कहाँ पर बांटा है, तो यहाँ पे देखिए सामान्य संचिति को साझेदारों का जब पूंजी खाता बनाया उस समय सामान्य संचिति को अ ब और स तीनों को बांटे, छः हज़ार, चार हज़ार और दो हज़ार। इसी को हमको जो है यहाँ पे चिट्ठा में दर्शाना पड़ेगा। सामान्य संचिति को हमने क्या कर दिया, बांट दिया, तो सामान्य संचिति की राशि खत्म हो गई, तो इसलिए हमने यहाँ पे सामान्य संचिति को नहीं लिखा है। इस चीज़ को विशेष ध्यान रखना है, सामान्य संचिति को चिट्ठे में नहीं लिखेंगे क्योंकि इस राशि को हमने साझेदारों के पूंजी खाते में डाल दिया पहले से, ठीक है, जब साझेदारों का पूंजी खाता बनाया उस समय। अब पूंजी खाते से तो अ ब और स का पूंजी खाता, तो यहाँ पर बीस हज़ार, दस हज़ार, दस हज़ार, इसको हमको नहीं लिखना है। हम जो अभी साझेदारों का जो पूंजी खाता बनाए, इस पूंजी खाते में हमने विभिन्न प्रकार के जो समायोजन है उस समायोजनों को किया, जैसे सामान्य संचिति की राशि बीस हज़ार में और छः हज़ार मिला उसको, पुनर्मूल्यांकन का जो लाभ है वो जुड़ा। फिर उसके बाद हमने अपने पूंजी में से मतलब अपने पूंजी में से बारह सौ रुपया दिया सी को, तो वो ख्याति का जो भाग था उसको दिया, तो वहाँ पर बीस हज़ार का मतलब यहाँ पे बारह सौ रुपये कम हो जाएगा जितना है उसमें।
ठीक है, उसी प्रकार ब का भी उसी प्रकार का है। तो यहाँ पर समस्त समायोजन करने के बाद जो पूंजी खाता का जो शेष ले जाएगा वाला सेक्शन है, इस सेक्शन को देखेंगे, शेष ले जाएगा में कितनी राशि है। वास्तव में जो साझेदारों की जो पूंजी है वो ये वाले जो है, ये यही राशि जो है साझेदारों की पूंजी है, जो तेईस हज़ार, पच्चीस हज़ार दो सौ पचास और तेरह हज़ार पाँच सौ रुपया प्रदर्शित हो रहा है। इसी को हमको चिट्ठा में लिखना है। तो हमने यहाँ पर देखिए लिखा आ का पच्चीस हज़ार दो सौ पचास और ब का तेरह हज़ार पाँच सौ रुपया। अब इसको दोनों को टोटल कर दिए तो आ गया अड़तीस हज़ार सात सौ पचास। तो इस प्रकार से आपको बनाना है। तो देखिए अभी दोनों पक्ष का जब योग लगाएंगे पचास हज़ार तीन सौ पचास और इधर का जब योग लगा रहे हैं अभी तो पचास हज़ार तीन सौ पचास हो रहा है। तो यहाँ पर जो चिट्ठा बना है वो सही बना है। तो इस प्रकार से आपको चिट्ठे का निर्माण करना है। ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर हम सत्ताईस की ओर डिस्कस करना है। तो सत्ताईस जो है इस प्रकार से बनेगा। अब हम क्वेश्चन नंबर 28 की ओर आगे बढ़ेंगे। एक एक क्वेश्चन करके बारी बारी से बनाते जाएंगे और समझते जाएंगे। अगर समझ में नहीं आया तो एक बार और वीडियो को आप एक बार प्लीज़ और देखिए, तो आपको सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। एक एक चीज़ को मैंने क्लियर करने का प्रयास किया है। हो सकता है कोई चीज़ छूट गया होगा तो एक बार और वीडियो को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो हमको पुनर्मूल्यांकन खाता के बाद जब साझेदारों का पूंजी खाता बनाएंगे तो उसमें हमको क्या क्या देखना है। तो पहला तो पूंजी जो चिट्ठे में लिखा है उस पूंजी की राशि को शेष लाया गया करके लिखेंगे, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना है, शेष लाया गया करके लिखेंगे। दूसरा हमको लिखना है सामान्य संचित की राशि, सामान्य संचय की राशि या सामान्य संचिति लिख सकते हैं, इसकी राशि को लिखना रहता है। तीसरा लाभ, लाभ हानि का भाग को लिखना रहता है, लाभ हानि अगर चिट्ठा में दिया है तो। और चौथा है जो पुनर्मूल्यांकन से लाभ, पुनर् पुनर्मूल्यांकन मूल्यांकन पुनर्मूल्यांकन से जो लाभ है, लाभ या हानि, उसको हमको चिट्ठा में लिख, मतलब साझेदारों के पूंजी खाता में लिखना रहता है। साझेदारों के पूंजी खाता बनाते समय जो बातें ध्यान में रखनी है, इस चीज़ को लिख रहा हूँ। तो पुनर्मूल्यांकन खाता जब बनाएंगे उस समय जो है लाभ या हानि उसको हमको साझेदारों के पूंजी खाता में लिखना होता है। पांचवा जो बात है वो है ख्याति की राशि। जब ख्याति की राशि का समायोजन करना है, ख्याति का समायोजन करना है, उस समय जो अवकाश ग्रहण किया है साझेदार, अवकाश ग्रहण किया साझेदार, तो उसके पक्ष में जिन जिन ने क्या क्या दिया है उसकी राशि को हम उसके खाते में समायोजित कर देंगे, ठीक है। जैसे हमने इस इसमें जो सत्ताईस नंबर का प्रश्न है उसमें समझा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और इन चीज़ों को ध्यान में रख करके आपको बनाना है। और अन्य कोई कोष है, अन्य कोई और कोष है तो उसकी भी राशि को हमको इस प्रकार से समायोजित करनी है, ठीक है। तो इतनी बातों को ध्यान में रखेंगे तो साझेदारों का पूंजी खाता आसानी से बन जाएगा, ठीक। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को कवर करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।